नमस्कार में Dr. Alka Batala, नीलकंट IPEF Specialist Kota Center आज हम बात करेंगे IUI की सफलता दर्ख को बढ़ाने की टिप्स के बारे में AART की सबसे बेसिक तक्निक IUI की सफलता दर्ख को कैसे बढ़ाया जा सकता है इसके बारे में कुछ बेसिक पॉइंट्श को हम डिसकस करेंगे निसंतान दर्पत्तियों में IUI एक सबसे पहले पसंद के जाने वाले प्रजनन प्रक्रिया है यह IVF के कंपेर में नोन इन्वेजिव और बहुत कम खर्चे वाला तक्नीक है इस तक्नीक में विशेशग्य के द्वारों शुक्राणूं को सीधे गर्भाषय में छोड़ा जाता है अगर हम बेसिक प्रकरतिक गर्भाधारम के बारे में बात करें तो शुक्राणूं को फैलोपिन ट्यूब तक पहुँचने के लिए पहले वैजाईना, फिर गर्भाषय के ग्रीवा, फिर गर्भाषय के कैविटी और फिर फैलोपिन ट्यूब यह रास्ता तै करना पड़ता है और इस IUI तक्नीक के द्वारा वीजे को प्रोसेस करके उसमें से अच्छे शुक्राणूं को विशेशक के द्वारा सीधे गर्भाषय में डाला जाता है IUI के सफलतदर को बढ़ाने के लिए तनाव नहीं ने उसका मेंजमेंट सही तरीके से करें द्वारा बताई गई बातों के अलावा कुछ अन्य उपाय से भी इस IUI की सक्सेस रेट को बढ़ाया जा सकता है इसी सबसे पहला पॉइंट है हेल्दी डाइट हेल्दी डाइट में संपून अहार जिस संपून अनाज लें वसा यो प्रोड़क्स यसे डेली प्रोड़क्स के सेवन करें अपने शरील को हाइडरेट रखें पानी जादा पी दूसरे नमें पर आता है एक्सेसाइज एक्सेसाइज करें हलकी और मध्यम टाइक की भारी एक्सेसाइज ना करें और एक्सेसाइज में अपनी डेली दिनचरह में हो सके तो व्यायाम को शामिल करें और अपनी fitness experts से या doctor से सलहा लें कि किस तरह की exercise की जाए इसके अलावा है तनाव मुखत रहें stress नहीं लें अपनी result का weight करें पर तनाव ना रहें और खुश रहें जितना खुश रहेंगे उतना IOI के success rate को बढ़ाया जा सकता है इसके अलावा है acupuncture acupuncture में particular कुछ points होते हैं जिसको press करके blood circulation बढ़ाया जा सकता है ऐसी condition के लिए अपनी किसी experts से सलाले acupuncture points को select करने के लिए इसके अलावा success rate को बढ़ाने के लिए धुम्रपान से बचें IUI से पहले और IUI के बाद दुम्रपान बिल्कुल avoid करें क्योंकि ऐसे research में देखा गया है कि जो ladies दुम्रपान करती है ऐसे ladies में IUI के सफ़तादर काफी कम हो जाती है इसके अलावा है IUI के बाद संभूप कर सकती है एसा देखा गया है कि संभूप के बाद uterus का सिकुर्णा शुरू हो जाता है और वो जो सिकुर्णा का प्रोसेस होता है वो शुकुराणों को uterus से पहलोपिन ट्यूब में पहुचाने में मदद करता है तो ऐसी condition में IUI के success rate बढ़ाई जा सकती है तो अगर आपको इस बारे में कुछ discuss करना है या कुछ पूछना है तो आप हमें contact कर सकते हैं या हमारे दिए गए नमबर पर call कर सकते हैं धन्यवाद